मेजरिंग इंस्रुमें nesse है किई आपके लास्थ है आपके पास माइक्रों मीटर इस्कूगेज माइक्रों मीटर इस्कूगेज इस्कूगेज सब्सक्राइब अशून है कि इस पेंसिल एक्वापर का अगर मुझत ऐस ग्रॉयर हो तो कौई भॉट ऊब लिए आप माइक्रो मीटर को यूज करेंगे बिल्कुल इसी तरह से अगर मैं तुमसे काओं कि यह मेरे पास एक रबर बेंड है अब इस rubber band की यह कितनी थिकनेस है इस कितनी थिकनेस है इस थिकनेस को मेजर करना है तो यह भी आपके पास micrometer इस वेज से मेजर होगा micrometer basically very small objects के thickness बताता है even for paper also कि paper का अगर आपको thickness बतानी है तो वो भी आप micrometer से calculate करते है micrometer is more accurate than vernier caliper micrometer vernier caliper से ज़्यादा accurate है micrometer में जब हम बात करते हैं तो micrometer का least count क्यूंकि यह ज़्यादा accurate है तो इसका मतलब है ज़्यादा small reading major कर सकता है और ज़्यादा small reading major कर सकता है इसका least count है 0.001 centimeter या millimeter में 0.01 millimeter 0.01 millimeter या 0.001 centimeter micrometer को अगर मैं आपको shape wise दिखाऊं तो basically यह दिखाना ज़रा micrometer यह है आपके पास इसको touch करो तो clear होगा यह देखें अब यह micrometer में एक minute यह देखें micrometer में इसको zoom करो close करो अब ठीक है अब देखो अगर इसमें तो आपके पास दो scale है एक यह scale नदर आ रहा है तो में ठीक है यह जो scale नदर आ रहा है आपको इसको हम कहते है circular scale दो scale है एक यह है main scale और एक यह circular scale अब अगर मैं यहां पर आपको बताओं इस तरफ आ जाए दिरा यह for example ठीक है main scale यहां पर लिखा है millimeter यह उपर main scale है अगर main scale देखो तो 0, 1, 2, 3, 4, 5 और इसके बीच में एक डिविजन के बीच में डिवाइड हो अगर इसका मतलब अगर यह 0 है और 1 है तो यह वाली reading 0.5 कहला है अगर 1 और 2 के बीच में डिवाइड हो रहा है तो यह 1.5 होगा 2 और 3 के बीच में डिवाइड हो रहा है तो यह 2.5 होगा hence all तो नीचे वाला जो है वो half division है उपर यह number चल रहा है यह scale जो है that is called main scale और यह जो circular scale है that circular scale इसकी reading comparatively vernier caliper से easy है readings कैसे लेते हैं how to take reading readings कैसे लेंगे इसके लिए step 1 है लिखने step 1 step 1 क्या है लिखना जरा observe that main scale reading which is maximum visible main scale की वो reading लेंगे जो के maximum visible हो for example main scale यहां तक खुलावा है और इसकी main scale की यह reading नदर आ रही और इसके उपर circular scale overlap हो गया तो main scale तो maximum कहां तक नदर आ रहा है 5 तक step 1 में आपने लिख दिया 5 mm यह main scale की reading हो गई step 2 में हम क्या लेंगे step 2 में circular scale लेंगे कौन सी circular scale reading जो इस center वारी यह जो line है इस line के बिलकुल exact सामने आ रही है यह जो central line है याद रखें रहा है यह जो central line reference line है इसको physics में कहते है datum line that is called datum line datum line क्या है यह जो reference है main scale का कौन सा division आ रहा है close को अगर यह 30 है 31 32 33 34 35 तो यह 33 है datum line जो उपर reference line जो उपर 33 number आ रहा है step 2 में आप क्या लिखेंगे लिखेंगे step 2 observe that circular scale leading observe that circular scale leading which exactly concides on the main scale datum line which exactly concides यह बीच में नहीं होगा हमेशा ओ level में किसी ने किसी एक circular scale पर यह datum line आ रही होगी बीच में नहीं आ सकती किसी एक पर आ रही होगी observe that circular scale reading which exactly concides with the main scale datum line and multiply that circular scale reading by the least count जैसे वर्णियर कैलिपर में कहा था हमने difference यह है कि जहां दिखाना यह main scale इसका mm में है और उपर दिखाएं तो least count mm में इसका 0.01 है 0.01 mm अब इदर आ जो जब आप least count को multiply करेंगे तो आप लिखेंगे 33 multiply by 0.01 mm that is 0.33 mm यह mm हो गया step 3 में आप add कर दे step 3 में add कर दे step 1 reading and step 2 reading add कर दे 5 and 0.33 तो final reading आ गई 5.33 mm तो यह comparatively असान है 5.33 reading इसका answer आप यह एक और example दे रहा हूं यहां पर आजा जो जड़ा इसको close करो अब देखो यह अब देखो यह इसरी रखना आप लामने इसी position दे रखते है now listen अब यहां आप आप आपको वह कहरे का reading बताएं 1,2,3,4 4 maximum नहीं है बलके नीचे half वाला भी तुम्हें नदर आ रहा है तो यह half वाला तुम्हें क्या बताएंगा 4.5 mm इसके बाद circular scale reading CSR कौन सा match कर रहा है यह note कर ले अगर यहां note करें तो यह 10 है फिर 11, 12 match कर रहा है हमेशा match करेगा कोई ना circular scale का division जरूर match करेगा 12 इस 12 को multiply कर देंगे least counts है 0.01 mm यह आपके पास आगया 0.12 mm step 3 में finally आप add कर देंगे 4.5 को plus 0.12 4.5 को जब आप 0.12 add करेंगे 4.62 mm is the answer यह actual answer है आपका 4.62 mm is the answer तो यह comparatively असान है अब आपके उसी बुक में जो मैंने आपको बुक बतरी है बुक 1 जो आपके पास है उसी में अगर आप देखेंगे measurement technique पहरा topic होगा जब topic questions है उनमें आप देखना उसमें आपको यह questions मिलेंगे इसके सारे तो आपने वह सारे questions वहां से इसको करना है ठीक है कोई और question होगा तो आप इसको अगर नहीं समझ में आया है तो आप मुझे जो है वह comments में लिखके पूछ सकते हैं कि क्या है ठीक है कोई चीज नहीं समझ में तो मुझसे comments में आप पूछ लें यह यहां पर हमारा यह वाला topic end हो गया जो मुझे basically forces से पहले तुम्हें करवाना था एक एक डाइड्राम एक चीज अच्छे तरह से आप अपने पास draw कर नीजेगा बिटा ओके अस्लाम अलेकूम